Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास इंग्लिश NCERT की बुक Honeydew की poem The Duck and the Kangaroo के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को डिस्कस करेंगे। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपनी सभी वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप हमारी सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन में हमसे कहा गया है taking words that come at the end of lines, write five pairs of rhyming words, read each pair aloud, for example pond beyond. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि इस पोएम की लाइंस के एंड में जो वर्ड्स आते हैं हमें उनमें से कोई फाइव वर्ड्स, कोई पाँच वर्ड्स यहाँ पर लिखने हैं और उनके साथ उनके राइमिंग वर्ड्स भी लिखने हैं। जैसे कि पोंड का राइमिंग वर्ड क्या होता है, बियॉन्ड। अब यहाँ पर देखिए आंसर में हम लिखेंगे होप, होप यानी कि फुदकना, कूदना। होप का राइमिंग वर्ड्स स्टॉप, बैक का राइमिंग वर्ड क्वैक, डक का राइमिंग वर्ड लक, रॉक्स का राइमिंग वर्ड सॉक्स और रेडी का राइमिंग वर्ड स्टेडी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कहा गया है कंप्लीट द डायलॉग. यहाँ पर हमें जो डायलॉग दिए गए हैं हमें उन्हें कंप्लीट करना है। तो डक ने कहा dear kangaroo why don't you, और उसके बाद ये यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है तो यहाँ पर हम लिखेंगे give me a ride on your back. अब हम इसे एक साथ पढ़ते हैं students, dear kangaroo why don't you give me a ride on your back, यानी कि प्यारे कंगारू तुम मुझे अपनी पीठ पर बिठाकर घुमाते क्यों नहीं हो। उसके बाद कंगारू कहता है with pleasure my dear duck, though यानी कि मैं तुम्हें खुशी के साथ, प्रसन्नता के साथ अपनी पीठ पर बिठाकर घुमा सकता हूं। हालांकि अब यहाँ पर ये ब्लैंक स्पेस है और यहाँ पर हम लिखेंगे I have a problem with your wet and cold feet, यानी कि मैं खुशी खुशी तुम्हें अपने ऊपर बिठाकर घुमा सकता हूं, लेकिन मुझे एक प्रॉब्लम है कि तुम्हारे जो पैर हैं वो गीले हैं और ठंडे हैं। तब डक कंगारू से कहती है that won't be a problem I will, और ये डैश है तो यहाँ पर हम लिखेंगे wear a pair of woollen socks and a cloak to keep out the cold, यानी कि डक कैंगरू से कहती है कि इस प्रॉब्लम को तो तुम भूल ही जाओ, ये तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मैं क्या करूंगी, मैं ऊनी सॉक्स पहन लूंगी और उसके अलावा मैं एक क्लॉक भी अपने ऊपर डाल लूंगी जो कि सर्दियों से बचने के लिए कपड़ा डाला जाता है जिसे लबादा भी कहते हैं, जिससे कि ठंड मुझसे दूर रहेगी और तुम भी ठंड से बचे रहोगे। यानी कि मेरे जो पैर गीले हैं या ठंडे हैं उससे तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है the kangaroo does not want to catch rheumatism यानी कि kangaroo ये नहीं चाहता था कि उसे रेमोटिज्म की बीमारी हो जाए। रेमोटिज्म यानी कि जॉइंट पेन, गठिए का दर्द। Support this word in stanza three and say why it is spelled differently. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि स्टेंजा थ्री में इसी वर्ड को किस तरीके से लिखा गया है हमें वो पता करना है, और हमें यह भी बताना है कि स्टेंजा थ्री में इसी वर्ड को, रेमोटिज्म को ही अलग तरीके से जो लिखा गया है वो डिफरेंट स्पेलिंग के साथ अलग तरीके से क्यों लिखा गया है। Why is it in two parts. और स्टेंजा थ्री में जो इसी रेमोटिज्म को अलग तरीके से लिखा गया है उसे दो पार्ट्स में क्यों लिखा गया है ये भी हमें बताना है। और उसके बाद हमसे कहा गया है Why does the second part begin with a capital letter, यानी कि इसी वर्ड को थर्ड स्टेंजा में जब दो वर्ड्स में बांटकर दो वर्ड्स में बनाकर लिखा गया है तो उसका जो सेकंड पार्ट है उसे कैपिटल लेटर से क्यों स्टार्ट किया गया है। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे rheumatism is written to give similarity to rheumatism, यानी कि रेमोटिज्म को ही यहाँ पर रूमेटिज लिखा गया है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स, जो रू लिखा गया है वो क्यों लिखा गया है उसका आंसर यहाँ पर आएगा। Roo has been written to give the rhyme of kangaroo in the next line, यानी इससे अगली लाइन में kangaroo वर्ड आना था तो उसके साथ राइम बनाने के लिए, एक फ्लो बनाने के लिए रू लिखा गया है। The second part matis is the first alphabet of a new line in the poetry, so it is written with a capital letter. और यहाँ पर यह कहा गया है हमसे कि जो मैटिस लिखा गया है, ये जो इस रूमेटिस का सेकंड पार्ट है, ये फर्स्ट अल्फाबेट है इस पोएट्री की एक न्यू लाइन का, इसीलिए इसे कैपिटल लेटर में लिखा गया है। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जो फर्स्ट अल्फाबेट होता है पोएट्री में एक लाइन का, तो उसे हम कैपिटल लेटर में लिखते हैं। तो रूमेटिज्म का मतलब होता है जॉइंट पेन, गठिए का दर्द। तो रूमेटिज्म को ही थर्ड स्टैंजा में कैसे लिखा गया है, रूमेटिज। और रूमेटिज में रू इसलिए लिखा गया कि अगली लाइन में जो kangaroo वर्ड आया है उसके साथ इसका राइम बन जाए, फ्लो बन जाए। और मैटिज में एम कैपिटल इसलिए लिखा गया क्योंकि ये एक नई लाइन का पहला अल्फाबेट था, इसलिए एम कैपिटल आया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है Do you find the poem humorous यानी कि क्या आपको ये पोएम मजाकिया लगी? Read aloud line that make you laugh अब हमें वो लाइंस बतानी है जो कि जिन जिन पर हमें हंसी आई इस पोएम में। तो हमने यहाँ पर लिखा है yes the poem is humorous यानी कि पोएम मजाकिया है। अब हम वो तीन लाइंस बताएंगे जिन पर हमें हंसी आई। Give me a ride on your back यानी कि जब डक ये कहती है Kangaroo से कि मुझे अपनी पीठ पर बिठाकर सवारी कराओ, तो ये मजाकिया लाइन है। Second, and every day a cigar I will smoke, यानी मैं हर रोज एक सिगार पीऊंगी। ये बात किसने कही थी? डक ने कही थी। And they hopped the whole world three times around, यानी कि उन्होंने उछलते हुए, कूदते हुए, फुदकते हुए इस दुनिया का तीन बार चक्कर लगा लिया। तो ये वो तीन लाइन है जिनको हम मजाकिया कह सकते हैं। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.